तो हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Raj Bro(s) के नाम के इस चैनल में। यहाँ पर मैं आपको science class text book of class nine NCERT का यहाँ पर मैं बुक लाया हूँ, ताकि इससे अच्छे से किस तरह से नोट्स बना सकते हैं। यहाँ पर मैं पहला चैप्टर की बात करूँगा, chemical reaction and equation की। तो जब मेरे पहला चैप्टर आ जाता है chemical reaction and equation, तो सबसे पहले आपको हेडिंग में ही दिख रहा है कि भाई chemical reaction होता क्या है, chemical equation होता क्या है, बस आपको इसको कर लेना है, खत्म। और chemical equation जितना भी एनसीईआरटी में सारा equation दिया हुआ है बस उसको कंप्लीट कर जाओ, आपका काम हो जाएगा। बस अगर पास करना है तो, अगर और उसके बाद फिर अगर आपको और ज़्यादा कुछ करना है तो जितना भी chemical reaction का टाइप दिया हुआ है एनसीईआरटी में, बस आपको उसको कर लेना है कि भाई chemical equa-, equation होता क्या है। यहाँ पर chemical reaction का डिफाइन नहीं दिया हुआ है, लेकिन आपके स्कूल में इसको बता दिया जाएगा, तो इसलिए आप इसको कर लो। और उसको जो आपको स्कूल में पढ़ाया जाता है, सबसे पहली बात कि आपको उसको अच्छे से ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जैसे कि राइटिंग अ chemical equation, ये तो कुछ नहीं, मैं आपको बता दें कि आपको बस याद कर लेना है, ख़त्म, ठीक है। और अगर आपको और अच्छे से जानना है तो आपको ये क्लास नाइन में ही बता दिया होगा कि किसी भी केमिकल, ये जो मेरा फॉर्मूला होता है इसको किस तरह से इस तरह से लिख लिया जाता है, ठीक है, राइट किस तरह से कर लिया जाता है, ठीक है। और उसको फिर बैलेंसिंग की बात आ गई तो भाई वो नाइन क्लास में ये भी आपको बता दिया गया था। अगर नाइन क्लास में आपने को ये नहीं जाना है तो आप मेरे को कमेंट करिएगा, मैं आपको बता दूँगा कि किस तरह से बैलेंसिंग किया जाता है और किस तरह से फार्मूलाज जो होते हैं उनको बनाया जाता है, किस तरह से उनको इस फॉर्म में लिखा जाता है, ठीक है। वो नाम में के फॉर्म में दिए हुए थे, केमिकल नेम्स दिए हुए, उसको केमिकल फार्मूला में कैसे किया जाता है। और जैसे कि मैंने आपको बता दी कि chemical reaction ये जो है, यहीं पर टाइप ऑफ chemical reaction, देखिए आपको टाइप दे दिया है लेकिन chemical reaction के बारे में बताया नहीं है, लेकिन पूछ देगा। इसलिए आपको ये बहुत ज़रूरी है कि भाई आप इसको पढ़ लें। जितना भी टाइप दिया हो कि भाई मेरा कॉम्बिनेशन, जितना भी इसमें रिएक्शन दिया हुआ है, ठीक है, रिएक्शन में तो कोई नहीं है, आपको रिएक्शन में जितना बार प्रैक्टिस करोगे उतना बार क्लियर होता चला जाएगा। डिकम्पोजिशन है, फिर इस डिकम्पोजिशन का भी टाइप होता है, फिर डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट। और एक बात का ध्यान रखना कि डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो सिंगल डिस्प्लेसमेंट होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये जो ऑक्सीडेशन रिडक्शन है, यही दोनों जब साथ साथ में हो जाता है तो रेडॉक्स रिएक्शन हो जाता है। कोरोजन क्या है कि भाई आयरन का ऑक्सीडेशन हो जाता है, और ये रेंसिडिटी शायद टॉपिक हटा दिया गया है, लेकिन फिर भी नॉलेज के लिए जो फूड का ऑक्सीडेशन हो जाता है उसी को हम लोग रेंसिडिटी है, बस खत्म। बस फूड का ऑक्सीडेशन जो होता है, बस रेंसिडिटी इतना ही एनसीईआरटी में पूरा दिया हुआ है। और उसके बाद फिर जो भी एक्स्ट्रा चीज़ आपको आपके स्कूल में बताया गया है आपको उसको कर लेना है। और यहाँ पर ये जो एनसीईआरटी का क्वेश्चन, इसमें क्वेश्चन नहीं ज़्यादा है, आपको बस इसका ऑब्जेक्टिव लगा लो एक बार, ठीक है। और अगर आपको पास और ज़्यादा मतलब करना है कि नहीं मैं पूरा कर लेता हूँ तो फिर भाई इसका क्वेश्चन लगा लो, बस हो जाएगा ये पूरा चैप्टर आपका, ठीक है। और अगर आपको और ज़्यादा नॉलेज चाहिए तो आप रेफरेंस बुक का फिर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और ऐसे तो मैं कहूँगा कि यार आपका एनसीईआरटी पूरा सफिशिएंट रहेगा, और स्कूल में जो बताया जाएगा वो एस चांस ही वैसे बहुत जगह चलता है, लेकिन सफिशिएंट रहता है, ठीक है। आपको अच्छा खासा उसमें बता दिया जाता है। अगर आप रेफरेंस बुक से पढ़ना चाहते हैं तो फिर आप उससे भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि, कि ठीक है, पढ़ते रहिए तो, और अपना ध्यान रखिए और <laughs> ज़्यादा कुछ मत करिए। हाँ।